Hello friends, good evening, welcome to all time study channel. इस वीडियो में बात करते हैं फ्रेंड हिंदी व्याकरण से आपका पक्ष टॉपिक यानी सूचक अंश चिन्ह। तो ये टॉपिक आपका जो है लास्ट ईयर एग्जाम में पूछा गया था, डी ट्रिपल एस बी के, डास ग्रेड के, डास ग्रेड टू के, junior assistant and other exam में जो है आपका हिंदी व्याकरण से एंड अदर स्टेट में भी जो आपका ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस चैप्टर से। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो पक्ष, पक्ष क्या होता है आपका, तो चलिए देखते हैं कि किस पक्ष की बात कर रहा है। सहायक क्रिया के वे अंश जो क्रिया की पूर्णता, अपूर्णता, किसी व्यक्ति अथवा वस्तु की अवस्था या स्थिति आदि की सूचना दे, तो वहाँ पे आपका जो है यहाँ पे पक्ष कहा जाता है। तो ये जो मैं बता दूँ, ये टॉपिक आपको जो है वो कहीं पर भी नहीं मिलेगा। ये मैंने जो है वो अपनी तरफ से नोट्स बनाए हुए हैं, मेरे सेल्फ नोट्स हैं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा फ्रेंड्स। तो आपके जो है यहाँ पे चार पक्ष बताए गए हैं। एक तो होता है आपका नित्य पक्ष या आवर्ती मूलक पक्ष। तो आवर्ती मूलक पक्ष किसे कहेंगे हम? इस पक्ष से किसी कार्य के बार-बार होने की आवृत्ति का पता लगता है। तो कोई भी चीज़ है वो मतलब फ्रीक्वेंसी होता है कि वो चीज़ का कार्य होना बार-बार जो है यहाँ पे दर्शाया जाता है, तो वो आपका नित्य है। यानी कि आपको पता है कि सूरज आपका जो है वो डेली निकलता है, खाना है जो वो आप डेली खाते हो, चलते हो आप तो डेली ही चलते हो। तो इसकी जो ट्रिक है वो है कि in the end of the sentence इसके पीछे ता मिलेगा आपको। जैसे सूरज पूर्व से उगता है, माँ खाना बनाती है, बच्चा दौड़ता है, तो आपका जो चिन्ह होगा वो त होगा। तो ये होगा आपका नित्य पक्ष कि सूरज पूर्व से उगता है। तो आवर्ती पक्ष आपका हो गया। नेक्स्ट है यहाँ पे सातत्य बोधक पक्ष। तो सातत्य बोधक पक्ष क्या हो गया आपका? लगातार, इसका कॉन्टिन्यूसली क्रिया लगातार चल रही है, तो कोई काम जो हमारा कॉन्टिन्यूसली हो रहा है, सातत्य बोधक पक्ष। ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लास्ट ईयर इससे जो है क्वेश्चंस काफ़ी पूछे गए हैं, दो तीन क्वेश्चंस इससे पूछे गए हैं जो मैंने लास्ट टॉपिक करवाया था आपका वृत्ति का, क्रियार्थ का। तो वर्तमान में और भूतकाल में इसकी ट्रिक क्या रहने वाली है? रह, रहा है, रहे है, रही है। तो इस तरीके से जो है लगातार क्रिया चल रही है। तो हम एग्जाम्पल देख रहे हैं, जैसे पतंग उड़ रही है, अध्यापक पढ़ा रहे हैं, बच्चे खेल रहे हैं। भूतकाल में पतंग उड़ रही थी, अध्यापक पढ़ रहे थे और बच्चे खेल रहे थे। तो सातत्य बोधक पक्ष आपका लगातार क्रिया, तो ये हो गया आपका सातत्य बोधक। नेक्स्ट है पूर्ण पक्ष। इस पक्ष से कार्य पूर्ण होने का बोध होता है, कोई भी काम है जो वो पूरा हो जाता है।
तो वो कहलाएगा आपका पूर्ण पक्ष। इसमें क्या है कि आ और या आएँगे आपके, ट्रिक ये है। In the end of the sentence, वाक्य के लास्ट में मैंने राम को पत्र लिखा है, या है या आ है। माँ ने खाना बना लिया है। नेक्स्ट आपका स्थित्यात्मक पक्ष। तो स्थित्यात्मक पक्ष में क्या है कि वस्तु या व्यक्ति की स्थिति अवस्था का बोध होता है। जैसे राम की स्थिति क्या है कि वह अध्यापक है, राम अध्यापक था। तो ये इसकी जो है यहाँ पे बात की गई है कि स्थिति या अवस्था का। किताबें मैच पर रखी है, तो किताबें कहाँ पर रखी है, मैच पर रखी हुई है। तो ये अवस्था और स्थिति को यहाँ पे बताता है। तो ये जो हमने यहाँ पे टॉपिक पढ़ रहे हैं वो आपका एस्पेक्ट यानी कि पक्ष। तो I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी फ्रेंड्स। प्लीज़ इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you friends, thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।